हलो दोस्तों मेरा नाम है सावन और आप देख रहे हैं टेक्निकल गुप्ता जी आप लोग का फिर से एक बर हमारे चैनल पर स्वागत है इस एंड्रॉइड एप डबलप्मेंट सीरीज के यह बिसिकली ऐसे सीरीज है जहां पर हम लोग एंड्रॉइड एप को डबलप करना से यूजर इंटर्फेस वेगर है अभी आज की इस वीडियो में हम लोग जानेगे कि एड्मॉब क्या है एड्मॉब का एड्यूनिट कैसे निकालते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में हम बताएंगे कि उस एड्यूनिट का यूज़ कैसे करना है अपने Android एप्लिकेशन में और जुरूर देखिएगा पूरा सिरीज फोलो कीजिएगा दो तीन पहले की वीडियोज है सभी के लिंक्स आपको इस कार्ड वेकर आपको मिल जाएंगे देख लीजिएगा काईस हम बात करते हैं एड मोब की अगर आपने एडसेंस का नाम सुना हो था ठीक यह इसी प्रकार का एड मोब है बेसिकली यह है गूगल का सर्विस यहां पर क्या होता है अडवर्टाइजर का पूरा चक्कर होता है बहुत सारे लोग को अपनी कंपनी के बारे में या फिर क काफी सारे पैसा गूगल को देते हैं और एक उनका टार्गेट होता है कि इतने आज का मेरा टार्गेट है हजार रुपया तो हजार रुपया के हिसाब से जितना एड होता वह एड सभी हम बात करते हैं यूटूब पर या फिर वेबसाइट पर या फिर एंड्वाइड तब जो बिसिकले वेबसाइट बनाते हैं ब्लॉगिंग करते हैं उसके इसी एवरेज में होते हैं और उसके भी एक चलते हैं ऑब थोड़ा दिर में पीसी पे वही पर विकास वल्याप को बताएंगे कि कैसे एड मॉब यूनिट निकालना है कैसे लॉग इन करना है वेगर लेकिन एडमोब में ठीक एडसेंस जैसा है सब कुछ वहीं प्रोसस है चलते हैं और आपको बताते हैं कि कैसे आपको क्या करना ओता आने वाली वीडियो में हम एक एप्लिकेशन भी बनाएंगे और दिखाएंगे कि उससे अर्निंग कितने होगे और आप लोग और निंग करक भी तस्रे परट में जहां पड़ हम जाने गे यूनिट कैसे क्रियेट करते हैं एडमोब मिंस एडमोब से हम पैसा कर सकते हैं मिंस अगर हम कोई और आप बनाते है तुछ मंद पैसा करने का इक ही जरिया है वह central और वह तंक बने यह सो में सर्चिछ यह दो टाइप के थे में इस दो टांकवल में इस डो टाइपC бегंट से Ela पैसा कमा सकते हैं तो चलिए हम देखते ये युट कैसे ऊठ्ब करते हैं और इस युट को कैसे डालते हैं तो यहां पर मैंद और यह सब्हादा आब मुझे simple admob एकाउंट कर ना दॉस्द नेक्स टैब सिम्पल हम अपने मेल से लाग इन होंगे यहाँ पर देख सकतूं में आप सब्सक्राइब अब कर दो अब डिया है यहाँ अले Nebenan में हमुआं बाख्येद लाक आ रहा है यहां पर यहां पर अपर हग्रा धग कर सब्सक्राइय ओर हुआ अब दॉच्याटव में जाहिं लॉकन आपका country जो है वो select करना मैं यहां पर इंडिया कर लेता हूं और second में है आपका time जून कुलकाता आपको search कर लेना है यहां देखो शुरू में ही कुलकाता मिल गया है तो इस पर click कर लेते हैं अब बचा billing currency तो हम यहां पर simple dollar करेंगे बस मैंने यहां पर तीन चीज़ को select कर लिया है अब नीचे यह agreement आपको पढ़ना है तो पढ़ सकतो termine condition इस पर click करो और create admob account बहुत ही simple है admob account create हो चुका है यहां पर कुछ आपको yes no में जवाब देना है means आपको कुछ extra help चाहिए admob का आपके mail के थुरू सायद तो वह आप yes no कर सकते हो मैं आप no no कर देता हूं मुझे कुछ नहीं चाहिए आप देख लेना अगर आपको चाहिए तो continue to admob करते हैं और यह हमारा था last step आप हम आप पढ़ा चुके हैं अपन पसा है तो चलो हम यहां पढ़ाते हैं यहां देख सकतो मेरा dashboard खुचुका है ready to take off है get started पे click करते हैं अब पूछ रहा है have you published your app on google play या app store तो मैंने अभी तक कोई नहीं किया तो no पे click करेंगे अभी जो आप बना रहे हो जो नाम दियो app का यहां देखो थंकबल पे यहां screen 1 हैं हमने app का नाम क्या दिया earning तो सेम चीज आपको देना है आपका app का नाम क्या है earning और platform क्या है Android फिर add पे click करते हैं और simple यहां पर देखो next create add unit पे हमको click करना है और यहां पर banner इंसर्षियल banner और इंसर्षियल और रिवाड़ेट इसका यूज हम ठंकबल में नहीं करेंगे ह हम यह दोनों का यूज करेंगे आप यहां पर देख सकते हो banner और इंसर्षियल यही दो दिये विये हैं add mob में तो हम यही दो का यूज करेंगे जिससे हम earn कर सकते हैं तो banner अगर हमें चाहिए banner add unit तो select पे click करेंगे और यहां पर देख सकते हो android format banner है और add unit का क्या नाम देना है यह मुझे add unit दे दिया है यह रहा add unit आपको यहां पर इसे copy कर लेना है Ctrl सी प्रेस करके और यहां पर आपको paste करना है यह मैंने था banner का यूणिट शॉरी मैंने आप इंसर्षियल में डाला है इसे banner में डालना है तो यह है अमारा banner का यूणिट और यहां पर गलती से हो गया था तो इसे हटा देते हैं अब मुझे इंसर्षियल का चाहिए तो देखो मैंने आप बैनर का यह copy कर दिया यह sdk के लिए अलग चीज़ है android app अगर आप android studio में बनाते हो उसके लिए अब हमें banner कर लिया है तो देन पर क्लिक कर देते हैं अब हम बात करते हैं सर्षियल का त तो simple हम इसे copy कर लेते हैं और ठंकवल के इस इंसर्षियल पर यहाँ पर लगाके paste कर देते हैं यह simple है हमने यहाँ पर done फिर से कर देना है और यहाँ पर देख सकते हो हम इस app यहाँ पर देखोगे तो आपका एक app आ जाएगा जो आपने अभी लिया है earning नाम है android app और उसमें आपका कैसे सो हो यह सब काम कैसे होता है यह हम बात बाकी स्रीज में बात करेंगे